प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को SCRIBE कर लें। SCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
परमेश्वर ने एक और अवसर इस तरह से जो दिया है उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। इन विषयों के ऊपर चर्चा करने के लिए प्रभु ने जो अवसर दिया है उसके लिए मैं प्रभु का बहुत शुक्रगुजार हूँ। हमारा विषय संपुष्ट, मतलब जो हर तरह से पुष्ट है ऐसा परिवार है। ये विषय अपने आप में इतना व्यापक है कि महीनों से हम उसके सिर्फ एक अंश को देख पा रहे हैं, और वो ये है कि अपने बच्चों का किस तरह से ख्याल रखना चाहिए। उसमें भी मैंने जो विषय बताए हैं वो पूर्ण डिटेल में नहीं बता पाया, लेकिन फिर भी जितना जरूरी है उतना बता सका, मुझे खुशी है। पिछला विषय जो हमने कवर किया था उसमें मैंने ये बताया था कि हम लोग बच्चों को पवित्र बाइबल की जो चरित्र कहानियाँ हैं और उसके अलावा जो उपमाएँ हैं वो जब सुनाते हैं तो महज यांत्रिक तरीके से सुनाते हैं और बच्चे एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देते हैं। बच्चों की कोई गलती नहीं है, उनको जो ठोस मटेरियल देना चाहिए उसके बदले यदि हम हल्का फुल्का देंगे तो वे उसको हल्का ही लेंगे। इस कारण प्रभु के वचन की जो चरित्र कथाएँ और अन्य जो काल्पनिक कथाएँ हैं, उपमाओं के रूप में जो आई हैं, उन सबको अपने बच्चों को सही तरीके से सिखाने के लिए प्रभु हमारी मदद करे। जब हम प्रभु का वचन बच्चों को सही सही खरा खरा सिखाते हैं, तब एक चीज जो हर व्यक्ति की ज़िम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को ज़रूर सिखाए। वो ये है कि बेटा, बेटी, अदन की वाटिका में जिस तरह से धूर्त सर्प ने आदम और हव्वा को धोखा दिया था, बल्कि सही कहा जाए तो हव्वा को धोखा दिया था, उसी प्रकार कोई व्यक्ति छल से भरे हुए शब्दों द्वारा बेटा तुम्हारा शिकार ना करे, बिटिया तुम्हारा शिकार ना कर ले। आज सारा संसार भेड़ियों से भरा हुआ है जो हमारे बच्चों का शिकार कर रहे हैं या बच्चों के शिकार करने में लगे हुए हैं। ये बात पिछले हफ़्ते, बल्कि इस हफ़्ते मुझे फिर से याद आई, क्योंकि तेरह से पंद्रह यहाँ से पचास साठ किलोमीटर दूर एक कैंप हुआ था। उस कैंप में आ, मैंने तीन क्लासेस लिए थे। देख के हैरान हो गया 600 के करीब बच्चे और बच्चों के कैंप में बड़े लोग भी आए। 600 यदि कैंप में टोटल आए तो उसमें साढ़े चार सौ बच्चे थे, डेढ़ सौ के करीब उनके माँ बाप, अंकल, भाई बहन। क्यों आए ये लोग? भाई कैंप तो बच्चों का है, इसलिए आए कि आज प्रभु का वचन जो कहता है उसे सुनने की काफी प्यास काफी लोगों के दिल में है, लेकिन प्रभु का वचन खरा खरा जैसा सिखाया जाना चाहिए वैसा बहुत कम सिखाया जा रहा है। अक्सर मैं लोगों के बारे में सुनता हूं, क्या गजब का संदेश दिया, और जब कोई कहता है कि क्या गजब का संदेश दिया तो मैं हमेशा सोचता हूं कि संदेश गजब है नहीं है, मुख्य विषय यह नहीं है। मुख्य विषय यह है कि संदेश हृदय स्पर्शी था क्या, उसने मेरे आपके जीवन को बदलने में हमारी मदद की क्या। इस तरह के पचासों संदेश है जो हमको बड़ा आनंद देते हैं, क्या गजब का संदेश है। लेकिन जब लोगों से पूछा जाता है कि उस संदेश की विषय वस्तु क्या है, जरा उसका आउटलाइन बताओ, तो उनके चेहरे मुरझा जाते हैं, क्योंकि ये जो गजब का संदेश है इसमें सिर्फ गजब है, शब्द है, संदेश नहीं है। इसका परिणाम यह है कि लोग आत्मिक रूप से भूखे हैं।
और कम से कम हर जगह कम से कम कुछ लोग हैं जो परमेश्वर के वचन को खरा खरा सुनना चाहते हैं। ऐसे अवसर पर माँ बाप को मैं एक विशेष बात याद दिलाना चाहता हूँ। वो ये है कि आपके बच्चे किसी कैंप या कॉन्फ्रेंस में जाते हैं, वहाँ परमेश्वर का वचन खरा खरा सुनते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन उत्तर भारत में कैंप्स या कॉन्फ्रेंसेस ना के बराबर है। और जहाँ बहुत हैं वहाँ भी अपने बच्चों को पालना, उनको सही दिशा दिखाना, उनको सही दिशा में गाइड करना, ये सब कॉन्ट्रैक्ट पे दूसरे को देना अच्छी बात नहीं है। आपके बच्चे को परमेश्वर की वचन की सच्चाई सुनाना आपकी ज़िम्मेदारी है। मेरे बच्चे को सुनाना मेरी ज़िम्मेदारी है। बल्कि बच्चे को प्रभु के पास लाने के लिए तैयारी करना और उसके बाद जब बच्चा इन बातों को समझ सकता है तब उसको प्रभु के वचन का शुभ संदेश सुनाकर उसको उद्धार के ज्ञान में लाना, ये माँ बाप की ज़िम्मेदारी है। लेकिन हम इसमें काफ़ी लापरवाही करते हैं। इस पृष्ठभूमि में आज अगली बात जो मैं प्रभु के वचन से आपको याद दिलाना चाहता हूँ, वो एक पद है जिसके बारे में मैंने आप लोगों से पूछा था। याद है क्या दो हफ़्ते पहले, मुझे फ्लू होने से पहले मैंने आप लोगों से पूछा था कि प्रभु के वचन में वो पद कहाँ है जहाँ ये लिखा है कि उन्होंने मेरे पैर के लिए जाल बिछाया है। ये होमवर्क के रूप में मैंने दिया था। पद है भजन पैंतीस का सात। भजन पैंतीस का सात। इसके अलावा और भी कई पद हैं, लेकिन मुख्य पद है भजन पैंतीस का सात, जहाँ पर हम पढ़ते हैं, अकारण, बिना कारण के उन्होंने मेरे लिए अपना जाल बिछाया। बिना कारण से कहने का मतलब क्या है यह हम समझ लें। जिन्होंने बिछाया उनके जीवन में तो कारण है, लेकिन मैं जो उनका शिकार हूँ, मेरे जीवन में कोई कारण नहीं है। मैं जानबूझकर शिकार बनने की कोशिश नहीं कर रहा। मैं जानबूझकर मारा जाना नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता कि कोई व्यक्ति मेरा शिकार करके मुझे चीर फाड़ के मेरा जीवन बर्बाद कर दे। तो यहाँ अकारण या बिना कारण जो लिखा है, उसका मतलब यह है कि मेरी तरफ़ से कोई कारण नहीं है। मैं नहीं चाहता कि उनके जाल में फंसूं, मैं नहीं चाहता कि किसी का शिकार बनूं।
लेकिन वे लोग चाहते हैं कि वे मेरा शिकार करें। और पूरा पद इस तरह से है, बिना कारण उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गड्ढे में बिछाया। जाल की तो बात सही है, लेकिन फिर गड्ढे की क्या ज़रूरत है? इस बात को हम समझ लें। ज़्यादातर जानवरों को जाल में फंसाया जाता है, लेकिन कुछ जानवर इतने शक्तिशाली होते हैं कि उनको आप जाल में नहीं फंसा सकते। जैसे हाथी। हाथी को फंसाने के लिए कोई सामान्य जाल नहीं बनाया जा सकता। इसलिए हाथी को फंसाने के लिए हाथी किसी भी तरह से बाहर ना निकल सके, इतना गहरा गड्ढा खोदा जाता है। उसके बाद उस गड्ढे के ऊपर पतली पतली संटियाँ या बाँस रख दिए जाते हैं। उसके ऊपर पत्ते डाल दिए जाते हैं जिससे कि अनुमान ही ना हो कि यहाँ पर गड्ढा है। उसके बाद उसके बीचों बीच ऐसा भोजन रखा जाता है जो हाथी को सर्वप्रिय हो। जैसे गुड़, हाथी को गुड़ बहुत पसंद होता है तो हाथी का सर्वप्रिय भोजन रख दिया जाता है। हाथी टहलते टहलते जैसे ही गुड़ का स्मेल मिलता है तो वो गुड़ की तरफ़ जाता है और जैसे ही बांसों के ऊपर वो अनजाने पैर रखता है, वो गड्ढे के अंदर धंसता चला जाता है और अब किसी भी हालत में वो उस गड्ढे से नहीं निकल सकता क्योंकि ये गड्ढा ऐसे अनुभवी शिकारी बनाते हैं जिनको ये अनुमान है कि ज़्यादा से ज़्यादा हाथी कितना कूद सकेगा और ये गड्ढा उससे बहुत ज़्यादा गहरा बनाया जाता है। मैं इसको अच्छी तरह से जानता हूँ क्योंकि मैं जिस प्रदेश में हूँ, केरल, यहाँ पर हाथियों को इस तरह से पकड़ा भी जाता है और उसके बाद हाथियों को ट्रेनिंग भी दी जाती है। और इसलिए यदा कदा खबर सुनते रहते हैं कि फलाने जंगल में हाथी का बच्चा जो है पकड़ा गया, यहाँ पकड़ा गया, वहाँ पकड़ा गया। लेकिन उसकी विशेषता मैं आपको बताऊँ, जिन जानवरों को गड्ढे में फंसाकर पकड़ा जाता है, उनके लिए इतना गहरा गड्ढा बनाया जाता है कि वे उसमें से कभी भी कतई किसी हालत में बाहर नहीं निकल सकते हैं। और आज तक ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है कि हाथियों को फंसाने के लिए शिकारियों ने जो गड्ढे बनाए उसमें से कोई हाथी बच निकला हो, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि शिकारी बहुत अनुभवी होता है, उसके सामने एक लक्ष्य होता है।
अनुभवी भी है, लक्ष्य भी है। इस कारण जैसे जैसे वो शिकार करता जाता है वैसे वैसे वो और अधिक कड़ा होता जाता है और वो अच्छी तरह से जानता है कि कैसे शिकार को फंसाना है। अभी हमने जो पद पढ़ा इसमें लेकिन एक आश्चर्य की बात है। देखिए, जिन जानवरों को जाल से पकड़ा जाता है उनके लिए गड्ढे की जरूरत नहीं होती है। जिन जानवरों को गड्ढे में पकड़ा जाता है उनके लिए जाल की जरूरत नहीं होती है। कारण यह है कि जो जानवर जाल में फांस कर पकड़े जा सकते हैं उनके लिए काहे को खामोखा गड्ढा खोदो, और जिस जानवर को सिर्फ गड्ढे में फंसाया जा सकता है वो तो जाल को तोड़ मरोड़ के फेंक देगा, इसलिए उसके लिए जाल की जरूरत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक ताज्जुब की बात है कि बिना कारण के उन्होंने अपना जाल गड्ढे में बिछाया। इसका क्या मतलब है भाइयों बहनों, जरा अच्छी तरह से समझें। इसका मतलब यह है कि जिस व्यक्ति को फंसाने के लिए जाल पर्याप्त है उसके लिए संसार के भेड़िए लोग ना केवल जाल बल्कि गड्ढा भी बनाते हैं। और जिसके लिए गड्ढा बना दिया और जो गड्ढे से बाहर नहीं आ सकता उसके लिए अतिरिक्त जाल लगा दिया। जानते हैं क्यों? इस दुनिया में जो भेड़िए लोग हैं वे भेड़िए जब शिकार करते हैं, वे दुनिया के लोगों का भी शिकार करते हैं, परमेश्वर के बच्चों का भी शिकार करते हैं। उनके लिए शिकार शिकार है। तो वे चाहते हैं कि मेरा शिकार किसी भी हालत में फंसने के बाद छूट ना पाए, और इस कारण जिस शिकार को जाल से पकड़ा जा सकता था उसके लिए जाल भी बिछाते हैं, गड्ढा भी बनाते हैं। और जो शिकार गड्ढे में गिरने के बाद बच नहीं सकता उसको वो बच नहीं सकता, इसके बावजूद जाल भी लगा देते हैं। दुनिया इस बात को जानती है कि संसार में इस तरह के बहुत सारे लोग हैं जो नहीं जानते कि दुनिया उनके शिकार के लिए तैयार बैठी है। और दुनिया जब शिकार करती है तो वो छोटा मोटा खेल नहीं खेलती है, बल्कि ऐसा जाल बिछाती है और ऐसा गड्ढा बनाती है कि शिकार कभी भी किसी भी हालत में उससे बचकर निकल नहीं पाता है।
अब आते हैं विश्वासियों के बारे में। विश्वासी लोग सामान्यतः अपने बच्चों को हर तरह से बचा के उनके चारों तरफ दीवार बना के रख के बच्चे पालते हैं। बच्चों के चारों तरफ सीमा बंदी करना जरूरी है। बच्चों को ये बताना जरूरी है कि बेटा जीवन में सीमा होती है और इस सीमा को हमें किसी, किसी तरह से लांघना नहीं है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, बहुत सारे मसीही भाई बहन घोड़े के आँखों को जिस तरह से बंद कर दिया जाता है उस तरह से ना केवल बच्चों के चारों तरफ सीमा बना देते हैं, उनकी आँखें भी बंद कर देते हैं। इसका परिणाम क्या होता है कि हमारे बच्चे, खासकर मसीही परिवार के बच्चे, अक्सर भला और बुरा क्या है, भले और बुरे में अंतर नहीं कर पाते हैं। उन लोग वे सिर्फ विश्वासियों को देखते हैं जिनके जीवन में आपस में अच्छा प्रेम और अच्छा संबंध है, और इस तरह से भला और बुरा ना समझ पाने के कारण जब मसीही बच्चों को इस जाल में, वो भी गड्ढे के अंदर फंसा दिया जाता है, तो उनका जीवन सामान्यतया उनका जीवन हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हो जाता है। मैं इस तरह के बहुत सारे युवा भाइयों और बहनों को जानता हूँ जिनके जीवन की दिशा को देखकर मैंने या तो उनको खतरे से आगाह कर दिया था या उनके माँ-बाप को कर दिया था। जनरली यदि जवानों को डायरेक्टली यदि मैं बता दूँ कि भाई तुम खतरनाक रास्ते पे जा रहे हो, तो उसमें बहुत सारे लोग बच जाते हैं। लेकिन हर बच्चे से बोलने के लिए समय नहीं मिल पाता है, इसलिए कई बार माँ-बाप से बोलना पड़ता है कि आपका बेटा या बेटी गलत दिशा में जा रहे हैं। और जब इस तरह से बोला जाता है तो ज्यादातर मसीही भाइयों और बहनों की प्रतिक्रिया ये होती है, आप क्या जाने हमारे बच्चों के बारे में, हमारे बच्चे तो संत हैं, वो कभी भी कोई भी गलत काम नहीं करेंगे। छह महीने के बाद उसी भाई या बहन से मुलाकात होती है या वे व्हाट्सएप पे संदेश भेजते हैं, ब्रदर आपने जो कहा उस समय हमने ध्यान नहीं दिया और मेरा बच्चा, मेरी बच्ची नष्ट हो गई है।
इन सब के पीछे जो मूल कारण है वो ये है कि बिना कारण के, मतलब बिना मेरे चाहे हुए, शिकार कभी नहीं चाहता कि उसका शिकार हो, मार दिया जाए। बिना मेरे चाहे हुए उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गड्ढे में बिछाया। दुनिया हमको अपने जाल में फंसाकर हमको विनाश करना चाहती है। कारण क्या है? कारण तो पचासों हैं। आपको याद होगा जब काइन अपने भाई हाबेल से ईर्ष्या करने लगा तो हाबेल को बुलाकर खेत ले गया। हाबेल को नहीं मालूम था कि आज मेरा बड़ा भाई मुझे खेत में ले जा रहा है, वो अपने आप में एक बड़ा जाल है, अपने आप में एक बड़ा फंदा है। चला गया बड़े भाई के साथ, बड़े भाई ने उसकी हत्या कर दी। आगे प्रभु के वचन में हम जाते हैं तो इस तरह के तमाम सारे जाल हम देखते हैं। यूसुफ, उसने अपने भाइयों से सदा सच बोला, लेकिन यूसुफ को दूर से देख के भाइयों ने जो है जाल बिछा दिया कि इसको तो खत्म करना है। रूबेन चाहता था कि बिना कारण के खून खराबा ना हो, इसलिए उसने मारने तो नहीं दिया, गड्ढे में डालने को बोल दिया। लेकिन रूबेन जब वहाँ नहीं था उस समय उन्होंने यूसुफ को बेच दिया। यूसुफ के भाइयों ने बिना कारण के उसके लिए जाल बिछाया। यूसुफ पोतीफर के घर में गया, वहाँ उसकी मालकिन उसके ऊपर जो है आ, मालकिन का मन आ गया, उसने यूसुफ के लिए जाल बिछाया। एस्तेर के बारे में हम देखते हैं, एस्तेर के पुस्तक में हम देखते हैं कि मोर्देकाई एक यहूदी होने के कारण गैर यहूदियों के सामने अपना सिर नहीं झुकाता था। हामान को ये बात नागवार गुजरी और उसने एक मोर्देकाई जो उसको सर नहीं झुकाता, उस व्यक्ति को नापसंद करने के कारण उसने जाल बिछाया कि सारे यहूदियों को मार डाला जाए। प्रभु के वचन में हम बार बार देखते हैं कि परमेश्वर के बच्चों के विरुद्ध जाल डाला जाता है। कभी-कभी परमेश्वर के बच्चे भी जाल डालते हैं।
दाऊद ने हित्ती ऊरिया के विरुद्ध जाल डालकर हित्ती ऊरिया को मरवा डाला था। तो ये जो जाल की बात है, मैं याद दिला दूँ कि सारी दुनिया में जाल ही जाल है, फंदे ही फंदे हैं। इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो आज मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ, वो मेरे आपके बच्चों के लिए दुनिया जो फंदे, जो जाल तैयार कर रही है उसके बारे में है। आप कहेंगे कि अच्छी बात है, इसका मतलब है कि हम बड़े लोगों को जाल आदि से डरने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है। मनुष्य अपने पूरे जीवन में, एक विश्वासी अपने पूरे जीवन में कभी भी परफेक्ट नहीं हो जाता है। इस कारण कोई भी विश्वासी उम्र के किसी भी पड़ाव पर गिर सकता है, जाल में फंस सकता है। तो मैं बच्चों के बारे में बोल रहा हूं, उसका मतलब ये नहीं है कि बड़े लोग अपने बारे में निश्चिंत हो जाएं। हम बच्चों पे इसलिए फोकस कर रहे हैं कि यदि परिवार संपुष्ट होना है तो उसके लिए जरूरी है कि उसकी जो सबसे कमजोर जो कड़ी है उसको मजबूत किया जाए, और सबसे कमजोर कड़ी है हमारे बच्चे। और इस कारण माँ-बाप को आज मैं याद दिलाना चाहता हूं, आप जब बच्चे पालें तो बच्चों को बार-बार इस बात की चेतावनी दें कि बेटा बेटी, हम परमेश्वर के बच्चे हैं। परमेश्वर के बच्चे होने के कारण संसार या शैतान, वो लोग बहुत हमसे जलन रखते हैं, उनके मन में हमारे विरुद्ध काफी कड़वाहट है, और इसलिए किसी ना किसी रीति से वे लोग हमसे गलत काम करवाने की कोशिश करेंगे। हर माँ-बाप को ये बात अपने बच्चों को बतानी चाहिए। मुझे अभी भी याद है 1978 में एमएससी का एग्जाम देने के बाद मैंने 3 साल केरल में आके एक ट्यूटोरियल कॉलेज में काम किया। मेन लक्ष्य ये था कि मैं नौकरी भी करता जाऊं, उसके साथ-साथ प्रभु की सेवा करूं। तो मैं इस समय जहां से संदेश दे रहा हूं, यहां से 100 किलोमीटर दक्षिण जहां हमारा गांव पड़ता है, उसके पास ही एक ट्यूटोरियल में मैंने लेक्चरर की नौकरी लग, जो है पकड़ ली, और फ्री टाइम में जाकर आसपास के कॉलेजों में विद्यार्थियों के बीच में संदेश दिया करता था।
एक दिन प्रिंसिपल ने मुझे चुपके से बुला के बताया, जॉनसन सर आपके विरुद्ध षड्यंत्र हो रहा है। इसके पहले भी एक बार मैं आपको बता चुका हूँ, आपके विरुद्ध षड्यंत्र हो रहा है। कल बाकी साथी लेक्चरर यहाँ स्टाफ रूम में बैठ के चर्चा कर रहे थे कि हम लोग जिस तरह की अश्लील बातें करते हैं, उन बातों में ये जॉनसन फिलिप कभी भाग नहीं लेता है, इसको किसी न किसी तरह से फोड़ लेना चाहिए। तो उसमें से दो तीन ने कहा बिल्कुल फिक्र मत करो, हफ्ते भर के अंदर उसको अपने साथ मिला लेंगे और वो हमारे समान बात करने लगेगा। तो प्रिंसिपल ने मुझे बताया कि सर देखिए, इन लोगों के कारण मेरा ट्यूटोरियल चलता है और यदि उनको पता चल गया कि मैंने आपको बताई है तो वे छोड़ जाएँगे, मैं भूखा मारा जाऊँगा, इसलिए ये बात उनको पता ना चले, लेकिन आप अपना बचाव रखें। मैं प्रभु का बहुत शुक्रगुजार हूँ उस व्यक्ति के लिए कि उसने मुझे वार्निंग दे दिया। और ये कहानी मैंने आपको इसलिए बताई कि उस समय मैं लगभग 27 साल का रहा हूँगा। इवन 27 साल की उम्र में एक व्यक्ति के शिकार के लिए लोग जाल बिछा रहे हैं, क्योंकि वे लोग जिस गंदगी में जीते हैं उस गंदी गंदगी में एक और आदमी को फंसाकर डाल दिया जाए, वो अभी तक क्यों नहीं फंसा, वो हमारे समान बातचीत क्यों नहीं करता। तो यदि एक परिपक्व व्यक्ति को जाल में फंसाने की कोशिश की जाती है तो जो परिपक्व नहीं है उनको तो जाल में फंसाने की कोशिश निश्चित रूप से की जाएगी। और प्रभु का वचन कहता है कि परमेश्वर के बच्चों को जाल में फंसाएँ तो दुनिया को लगता है कहीं छूट ना जाए, इसलिए गड्ढा और बना लो। गड्ढे में फंस जाए तो कहीं छूट ना जाए, इसलिए गड्ढे में जाल भी डाल दो। ये अनहोनी है, ऐसा कभी नहीं होता है। लेकिन वे लोग ये अनहोनी इसलिए कर रहे हैं कि एक बार जब हम उनके जाल में फंस जाएँ तो उसके बाद कभी भी उस जाल से निकल ना सकें। ये बात अपने बच्चों को बचपन से बताइए, छोटी से छोटी उम्र में बताइए। और इन दिनों तो एक दो आ, विशेष बात मैं आपको बताना चाहता हूं। दो दो तीन तीन चार चार साल के बच्चों को किडनैप करके ले जा रहे हैं लोग। बस उनके पास गए, बोले कि बेटा तुम्हारे डैडी का एक्सीडेंट हो गया है, मम्मी ने कहा है कि मैं तुमको लेके घर चलूं।
इवन दो दो तीन तीन साल के बच्चों को इस तरह के जाल से बचाना ज़रूरी है, जिसके लिए आजकल इवन सरकार बार बार लोगों को याद दिला रही है कि अपने बच्चे को बचपन से एक सीक्रेट नंबर याद दिलवा दीजिए या एक सीक्रेट नाम याद दिला दीजिए, जो वो ज़िंदगी में कभी किसी को ना बताए। और उसको बताइए कि कल को यदि स्कूल में आकर कोई ये दावा करे कि मैं तुम्हारा अंकल हूँ, मैं तुम्हारी आंटी हूँ और तुम्हारे पापा ने या मम्मा ने भेजा है मुझे, तो उस बच्चे को ये बताइए कि तुरंत पूछिए कि अच्छा पापा ने भेजा है, मम्मा ने भेजा है, आम, उन्होंने एक सीक्रेट नंबर आपको दिया होगा, सीक्रेट नाम दिया होगा, वो नाम तो बताइए जरा, वो नाम क्या था? यदि वो बताते हैं तब बेटे उनके साथ जाना। और आप यदि किसी को बुला भेजते हैं बच्चों को बुलाने के लिए तो उस व्यक्ति को ये सीक्रेट नंबर दीजिए। ये सरकार बोलती है, मैं भी आज चूँकि विषय पर आया हूँ इसलिए मैं भी बताना चाहता हूँ कि आपके बच्चे जो दो दो तीन तीन साल के हैं, इवन उनके विरुद्ध इन दिनों जाल बिछाया जा रहा है, उनको किडनैप करके ले जाके इधर उधर बेच दिया जाता है। भारत में ऐसा अनुमान है कि एक साल में दस हजारों में बच्चे गायब हो जाते हैं और कभी उनका पता नहीं चलता है। इनमें से ज्यादातर बच्चों को इधर उधर गैंग्स में ले जाके बेच दिया जाता है। वे लोग इन बच्चों का हाथ या पैर तोड़ देते हैं और उनको भीख मांगने पे लगा देते हैं और उनको बाकायदा टारगेट दिया जाता है कि प्रत्येक दिन इतना भीख कलेक्ट करना है, और यदि वो टारगेट भीख ना कलेक्ट कर पाते हैं तो खूब उनकी पिटाई होती है। पिछले दिनों अखबार में ये खबर आई थी कि आगरा में किस तरह से एक डॉक्टर इन गैंग्स के साथ साठ गांठ करके बच्चों के हाथ या पैर उसमें जबरदस्ती पस क्रिएट करने के बाद हाथ या पैर काट देता था, उनको लंगड़ा या लूला बना देते थे, इसके बाद भीख पे लगा देते थे। ये मेरे साथ भी हो सकता है, आपके बच्चे के साथ भी हो सकता है, तो बच्चों को ये वार्निंग दे दें। बच्चे जब थोड़ा और बड़ा होने लगते हैं तब उनके साथी लोग उनको चोरी चपाटी सिखाते हैं, दूसरे के डब्बे में से रबर, पेंसिल या अन्य आकर्षक चीजें पार करके या पार करना बच्चों को सिखाते हैं। बच्चों को बार बार बताइए कि बेटा ये एक जाल है, इस जाल में परमेश्वर के बच्चे को नहीं फंसना चाहिए, इसलिए कि चाहे रबर हो या आलपिन हो, चोरी तो चोरी है बेटा, और हमें उससे दूर रहना चाहिए। परमेश्वर इवन एक आलपिन की चोरी पर अनुग्रह नहीं देंगे। बच्चे थोड़ा और बड़े जब हो जाते हैं तब तमाम तरह के लोग दोस्ती करके उनसे तमाम तरह के गलत काम करवाने की कोशिश करते हैं। अभी परसों ही मैं अखबार पढ़ रहा था एक बारह साल के बच्चे के बारे में कि उसकी एक लड़के से बहुत दोस्ती हो गई। उसको नहीं मालूम था कि ये लड़का शिकारी है। जब दोस्ती बहुत हो गई तो वो लड़का एक दिन इस बारह साल के बच्चे को अपने घर बुला ले गया, लेकिन घर के नाम पर वो इस बच्चे को और कहीं ले गया था। वहां एक बाकायदा पूरा का पूरा गैंग था और वो बच्चा भी उस गैंग का शिकार था। इन लोगों ने इस बच्चे को ले जाकर अपने अड्डे पर ले जाकर उसके पूरे कपड़े उतार कर उसको नग्न करके बीसियों प्रकार के फोटोग्राफ उसको ले लिए, बेहोश कर दिया था। उसके बाद जब वो होश आया उसको कुछ नहीं पता चला कि उसके साथ क्या हुआ था। चार दिन के बाद मोबाइल पर उसका वो जो मित्र उसको बुला के ले गया था, उसने बताया कि ये तेरे फोटोग्राफ जरा देख ले। ये बच्चा डर गया। एक्चुअली जब बच्चे ने अपने नग्न चित्र देखे तो उसको इतनी हिम्मत होनी चाहिए थी कि वो दौड़ के अपने डैडी से या मम्मी से कह सके, बच्चा हो या बच्ची हो। लेकिन हम में से ज्यादातर लोग बच्चों को इस तरह से पालते हैं कि यदि कोई और व्यक्ति बच्चे का शिकार करे तो भी हम बच्चे को दोष देते हैं। और जब चार बार इस तरह से बच्चे को दोष देते हैं, मतलब वो तो अभागा है कि उसका शिकार हो गया, लेकिन उस अभागे को सुरक्षा देने के बदले हम में से ज्यादातर लोग डांटते हैं, फटकारते हैं। उसका परिणाम क्या होता है कि बच्चे को जब माँ-बाप की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, बच्चे को जिस बात में माँ-बाप की सबसे ज्यादा जरूरत होती है, वो उस समय माँ-बाप की मदद नहीं ले पाता। मदद इसलिए नहीं ले पाता कि माँ-बाप मदद नहीं करते, बल्कि मदद के बदले डांट फटकार और लगा देते हैं।
बच्चे को दोषी ठहरा देते हैं। मैं इस तरह के सैकड़ों परिवार जानता हूँ जहाँ पर कोई भी व्यक्ति बच्चे का शिकार करे, माँ बाप दोष बच्चे को देके, शिक, जो शिकारी है वो बड़े आराम से धूल झाड़ के अपने रास्ते चल देता है। फाइनली ये बच्चा जो 12 साल का था, इसको बताया गया कि ये ये तेरे जो चित्र हैं ये सब पब्लिक में फैला दिए जाएँगे। डर गया, माँ से बोल नहीं सकता, बाप से बोल नहीं सकता, माँ विश्वास नहीं करेंगी, बाप जल्लाद जैसा व्यवहार करता है। परिणाम क्या हुआ? अपने माँ बाप को बताकर मदद पाने के बदले इस बच्चे ने उन लोगों ने जो कहा था वो कहने पर मजबूर हो गया। ये ड्रग्स की तस्करी करने वाला गैंग था। उन्होंने इस 12 साल के बच्चे का उपयोग किया एक जगह से दूसरे जगह पैकेट्स पहुँचाने के लिए। सुबह जब वो स्कूल से निकलता था, दोपहर को स्कूल से निकलता था, तो उसको एक पैकेट चुपके से थमा दिया जाता था और उसको बता दिया जाता था कि जब तुम घर जाओगे, पैदल जाता था घर, तो फलानी जगह एक आदमी खड़ा मिलेगा, उसको एक पैकेट दे देना। इस तरह से वो दे देता था। उसको नहीं मालूम था कि ये क्या है, उसको तो सिर्फ इतना मालूम था कि एक पैकेट इधर से ले लो, एक पैकेट उधर दे दो, और यदि मैं ऐसा करता रहूँगा तो ये लोग मेरे चित्र पब्लिक नहीं करेंगे। परिणाम क्या हुआ? वो इस तरह से करता गया। कुछ समय के बाद पुलिस ने बच्चे को पकड़ लिया। पुलिस भी इन चीजों पे नजर रखती है, बच्चे को पकड़ लिया, पूछा, तब सारी बात बाहर आई कि किस तरह से उन्होंने अपने शिकार एक बच्चे की मदद से दूसरा शिकार फांसा, उसके फोटोग्राफ्स लिए और उसको धमकी दी। ज्यादातर परिवारों में ये जो शिकार करने वाले भेड़िए हैं, वे जानते हैं कि ज्यादातर परिवारों में बच्चे की असहाय स्थिति को देखकर उसकी मदद करने के बदले माँ-बाप उसकी बुराई करते हैं, डांटते हैं, फटकारते हैं, एक डिक्टेटर के समान व्यवहार करते हैं। इस कारण उस बच्चे ने भी अपने घर में ये बात नहीं बताई थी। जल्लाद जैसे उसके पिता चित्र देखते तो किसने ये सब किया है ये जानने के बदले बच्चे को ही काट के फेंक देते।
फाइनली पुलिस ने बहुत ही साइलेंट तरीके से उस गैंग को ट्रेस कर लिया। वो जो दूसरा बच्चा था उसको ट्रेस किया, इनके आने जाने के ऊपर नजर रखी, गैंग को ट्रेस कर लिया। लेकिन मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि इस तरह के गैंग्स गैंग्स में फंसने वालों में दस में एक ही बच्चा है जो बच पाता है। ज्यादातर लोग बच नहीं पाते, वे जिंदगी भर के लिए गुलाम हो जाते हैं, जेल में जाते हैं। बच्चे जब थोड़ा सा और बड़ा हो जाते हैं तो और भी अन्य बातों के लिए उनको फंसा जाता है, फंसाया जाता है। ये सब इस तरह के जाल और इस तरह के गड्ढे बिछाकर किए जाते हैं कि किसी को कभी कोई अनुमान नहीं होता है। मैं ऐसे कितने ही भाइयों को जानता हूँ, कितने ही व्यक्तियों को जानता हूँ, करेक्ट वर्ड, कितने व्यक्तियों को, जिनमें कई भाई भी हैं, जिनको अचानक एक दिन एक एसएमएस मिलता है या एक व्हाट्सएप संदेश मिलता है, जिज्ञासा के कारण उसका जवाब देते हैं और फिर वो जवाब का जवाब और जवाब का जवाब का जवाब इस तरह से चलता रहता है। कुछ समय के बाद दोनों मित्र बन जाते हैं, पहले परिचित बन जाते हैं, फिर मित्र बन जाते हैं, फिर अभिन्न मित्र बन जाते हैं। और अभिन्न मित्र बनने के बाद ओरिजिनल जिस व्यक्ति ने वो मैसेज भेजा था, वो व्यक्ति अपने असली रंगत पर आता है। और जब वो अपने असली रंगत पर आता है, तब या तो आपकी इज्जत लूट लेता है, यदि आप स्त्री हैं आपकी इज्जत लूट लेता है, आपकी अस्मत लूट लेता है, या आपसे लगातार पैसा लूटता है। पचास तरह के अपराध, पचास प्रकार के क्राइम हमारे चारों तरफ हो रहे हैं। माँ बाप की जिम्मेदारी है कि बच्चों को ये बात बताएँ कि बिना कारण के, मतलब मेरे मेरे कारण नहीं, मैं किसी तरह का गलत कार्य नहीं करना चाहता, लेकिन बिना कारण उन्होंने मेरे लिए गड्ढा भी खोदा है, गड्ढे के अंदर जाल भी बिछाया है। और इसलिए बच्चों को ये बताइए कि फूंक फूंक कर कदम रखे।
फूंक फूंक कर कदम रखे का क्या मतलब है? बच्चे को बताइए कि जीवन में कोई भी नई मित्रता, कोई भी नया सुझाव, किसी भी नए काम को करने के लिए लोग बोलें, कोई दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाए, तो माँ बाप से जरूर कंसल्ट कर लेना। लेकिन हम में से बहुत सारे लोग अपने बच्चों के साथ मित्रवत व्यवहार करने के बदले बच्चों के साथ डिक्टेटर के समान व्यवहार करते हैं। मित्रवत से मेरा मतलब ये नहीं है कि सारी सीमाएँ तोड़ दी जाएँ, जी नहीं। मित्रवत का मतलब है कि मेरे आपके बच्चों को ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैं जाकर अपने पापा या मम्मा को कोई भी बात बता सकता हूँ और वे मेरी मदद करेंगे। इस तरह का आपसी संबंध आपने अपने बच्चे से बनाया है क्या? मैं ऐसे बहुत सैकड़ों लोगों को जानता हूँ जिन्होंने इस तरह का संबंध नहीं बनाया है, लेकिन ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जो अपने बच्चों के समान इतना स्नेह करते हैं, इतना स्नेह करते हैं कि मित्रवत मित्रवत व्यवहार है। और इन पेरेंट्स के जीवन में से मैं ऐसी कई चरित्र कहानियाँ सुना सकता हूँ जब उनके बच्चों को भेड़ियों ने फंसाने की कोशिश की या अनजाने वे जाकर भेड़ियों के जाल में फंस गए, लेकिन माँ बाप से उनका अभिन्न संबंध होने के कारण उन्होंने तुरंत जाके ये बात अपनी माँ को या अपने पापा को बताया और तुरंत उन्होंने उसका हल निकाल दिया। तो आज अपने बच्चों को ये बताना है, सिखाना है कि संसार ने हमारे लिए अकारण गड्ढा खोदा और उसमें जाल भी डाल दिया बेटा, जिससे कि तुम एक बार फंस जाओ तो उसमें से ना निकल पाओ। लेकिन बच्चों को सिर्फ शिक्षा ही शिक्षा देना पर्याप्त नहीं है। शिक्षा ही शिक्षा देनी हो तो किताब पकड़वा दीजिए, वो पढ़ लेंगे। ये एक और चीज है जो हम में से हर एक को समझना चाहिए। कई माँ बाप को ऐसा लगता है कि बच्चों को संडे स्कूल में भेज दिया, बस हमारी जिम्मेदारी खत्म। संडे स्कूल के टीचर से बोल दिया कि उसको प्रभु के पास ले आना, उसका उद्धार हो जाए, उसके लिए गाइड करना, हमारी जिम्मेदारी खत्म। नहीं।
बच्चों को पालने का मतलब ना केवल उनको परमेश्वर के वचन की शिक्षा देना है, बल्कि घर में एक ऐसा सिस्टम या एक ऐसी व्यवस्था बनानी है जिसको बच्चा ना केवल स्नेह करे, पसंद करे, बल्कि जीवन में हर चीज वहाँ पर आकर शेयर करे, अपने भाई के साथ, अपनी बहन के साथ, अपने माँ के साथ, अपने बाप के साथ। क्योंकि जब बच्चा इस तरह से शेयर करेगा, कई बार उसको नहीं मालूम होता है कि मैं मुसीबत के रास्ते पर जा रहा हूँ, लेकिन जब वो इस तरह से शेयर करेगा या करेगी तो संभावना इस बात की है कि उसका बड़ा भाई या बड़ी बहन तुरंत समझ जाए कि अरे बाप रे, मेरा छोटा भाई या छोटी बहन आ, ये तो फंसने जा रहा है, उसको पता ही नहीं है। हो सकता है वे ही लोग उसे सतर्क कर दें, हो सकता है वे मम्मी पापा को बताएँ, और मम्मी पापा यदि अपने बच्चों से स्नेह से भरा हुआ व्यवहार करते हैं तो उनको बुला के उनको सब कुछ बता सकते हैं कि बेटा तुम जो सोच रहे हो उसका रिजल्ट ये नहीं है, उसका रिजल्ट फलाना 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 है, और मैं तुमको तमाम अपने जीवन से इस तरह की कहानियाँ बता सकता हूँ जहाँ लोग इस तरह से फंस चुके हैं और जहाँ उन्होंने अपने जीवन को बर्बाद कर दिया था। तो बच्चों को शिक्षा देने का मतलब ये नहीं है कि आपने एक बड़ी तख्ती पे उनको जो जो शिक्षाएँ देनी है, point number one, point number two लिख कर टांग दिया है। हम में से कई लोगों को ऐसा लगता है कि बच्चों को शिक्षा देना तख्ती पे लिख के टांग देने के समान है। जी नहीं, बच्चों को प्रभु के वचन की शिक्षा देना और भले और बुरे के बीच में जो अंतर बताना है वो एक हमारे जीवन में लगातार होने वाली घटना है। जब जब हम बच्चों के साथ हर चीज बोलते हैं, चर्चा करते हैं, पूछते हैं, कई बार बच्चों की टांग भी खींच लेते हैं जिससे कि बच्चा अलर्ट हो जाए, हर बात में अलर्ट हो जाए। तो आज जो भाई बहन लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं उनको मैं याद दिला दूँ, प्रभु का वचन स्पष्टतया कहता है कि अकारण उन्होंने मेरे लिए जाल बिछाया है। और एक पद नहीं है, प्रभु के वचन में इस तरह के दर्जनों पद हैं। एक और पद, आप में से जो लोग डायरी लेके बैठे हैं वे लोग डायरी में नोट कर लें। भजन चौदह का पांच, भजन चौदह के पांच में हम देखते हैं, घमंडियों ने मेरे लिए फंदा और पासे लगाए, सड़क के किनारे जाल बिछाया, उन्होंने मेरे लिए फंदे लगा रखे हैं।
एक और पद नोट कर लीजिए, भजन सत्तावन का छह। आ, मुझे मालूम है आप में से कुछ लोग नोट करते जा रहे हैं। ये सब आ, बच्चों की को टीचिंग देने के लिए मदद करेंगे। ये पद बच्चों को भी दिखाना है। भजन सत्तावन, तो इसलिए मैं ये पद आपको बता रहा हूँ। भजन सत्तावन के छह में हम पढ़ते हैं, उन्होंने मेरे पैरों के लिए जाल लगाया है, मेरा प्राण ढला जाता है। उन्होंने मेरे आगे गड्ढा खोदा परंतु आप ही उसमें गिर पड़े। ये एक चीज बच्चों को बताना है, वो ये है कि बेटा परमेश्वर के बच्चे को यदि कोई ठोकर खिलाता है, छोटी से छोटी बात में ठोकर खिलाता है, तो परमेश्वर का वचन ये कहता है कि उन लोगों के लिए अच्छा होता कि उनके गले में चक्की का भारी पाट बाँध दिया जाता और उनको समुद्र में डाल दिया जाता, जहाँ वो दम घुट घुट कर मर जाते। तो बच्चों को जब दुनिया के जो भेड़िए हैं, जो जाल बिछा रहे हैं, फंदा बिछा रहे हैं, गड्ढा खोद रहे हैं, जब उनके बारे में बताते हैं तो उसके साथ साथ एक बात और जरूर बताइए कि बेटा हम उनसे दूर रहें, ये जरूरी है। लेकिन उसके साथ साथ इस बात को याद रखें, हम कंटिन्यूअली उनके ऊपर नजर नहीं रखे हुए, लेकिन हमें मन ही मन मालूम होना चाहिए कि उन लोगों ने परमेश्वर के बच्चे को धोखा देने की कोशिश की, इसकी सजा उनको मिलेगी। और यदि धोखा देने में सफल हो गए तो बेटा कल को उनके साथ क्या होगा ये देखने के लिए हम तो यहाँ रुके हुए नहीं हैं, हमारा मतलब उनसे नहीं है। लेकिन बेटा इस बात को याद रखना कि जिस व्यक्ति ने भी परमेश्वर के बच्चे को या बच्ची को धोखा दिया है, उसका शिकार किया है और शिकार करके उसको फाड़ खाया है, उस व्यक्ति का अंत भयानक होगा, बहुत भयानक होगा। प्रभु का वचन बार-बार ये बताता है। ये बात मैंने अभी अचानक इसलिए बताई कि कई बार बच्चों को लगता है कि ये लोग हमारा शिकार करते हैं, वो लोग कितना अच्छा जीवन बिताते हैं। तो बच्चों को बताइए, ये बात साफ-साफ बताइए कि बेटा ऐसा नहीं है, परमेश्वर के बच्चे के साथ वो लोग जो करेंगे या करते हैं या किया है, उसका प्रतिकार परमेश्वर आप करेंगे। शायद हम कभी देख ना पाएँगे, शायद कभी देख भी लेंगे, कभी देख नहीं पाएँगे, लेकिन इस बात को याद रखना कि परमेश्वर प्रतिकार ज़रूर करेंगे। वो बच्चों की जानकारी के लिए उनको बता दीजिए, लेकिन ये उनको सिखाइए, बिना कारण उन्होंने मेरे लिए अपना जाल गड्ढे में बिछाया, बिना कारण उन्होंने मेरा प्राण लेने के लिए गड्ढा खोदा है। यहाँ प्राण लेने के लिए का मतलब है हमारे जीवन को पूरी तरह से बर्बाद कर देना। भाई, एक बारह साल के बच्चे को डरा धमका के आप उसको ड्रग्स ले जाने के लिए कैरियर के रूप में यूज़ करते हैं। यदि वो बच्चा पकड़ा नहीं जाता तो जैसे जैसे वो बड़े क्लास में जाएगा, वैसे वैसे उसको ये बात समझ में आ जाएगी कि मैं एक अपराध में लिप्त हूँ और इस कारण अपराध के प्रति उसकी संवेदनशीलता, सेंसिटिविटी मारी जाएगी और इस कारण या तो वो अपने आप या उस गैंग के मार्ग निर्देशन में और बड़े अपराध करेगा और उससे भी बड़े करेगा। फाइनली वो इस तरह के अपराध में फंस जाएगा जहाँ इवन उसको मृत्युदंड दिया जा सकता है। ऐसा होता है। तो किसी भी तरह का का भेड़िया हो, वो जब शिकार करता है तो शिकार के जीवन को वो पूरी तरह से बर्बाद कर देता है, पूरी तरह से। इसलिए भी बच्चों को ये बताइए, और मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि शिकारी जब जाल बिछाता है, गड्ढा खोदता है, तब सामान्यतः कोई जानवर उसमें से बच नहीं पाता, शिकार नहीं बच पाता। सामाजिक जीवन में भी ये देखा जाता है कि जितने लोग शिकार होते हैं उसमें दस प्रतिशत लोग मुश्किल से बच के आ पाते हैं, मुश्किल से दस प्रतिशत। मुझे बात अच्छी तरह से मालूम है क्योंकि तमाम माँ बाप अपने बच्चों के बारे में मुझसे कंसल्ट करते रहते हैं और जो कंसल्ट करते हैं उनसे मैं संपर्क में रहता हूँ, इसलिए मुझे मालूम है कि कितने प्रतिशत लोग बचा पाते हैं, बचा लाते हैं और उसके बाद अपने बच्चे को यथास्थान रेस्टोर कर सकते हैं या रेस्टोर कर पाते हैं। मुश्किल से दस प्रतिशत, बाकी नब्बे प्रतिशत उनका जीवन इतनी बुरी तरह से बर्बाद हो जाता है कि एक तो कोई काउंसलर उसको ठीक नहीं कर पाता, दूसरा वो ठीक होना नहीं चाहते। शिकार होने के साथ ये एक और परेशानी है कि एक बार शिकार हो जाने के बाद और एक सीमा से अधिक फंस जाने के बाद शिकार भी उससे बचना नहीं चाहता है।
यह है प्रभु के वचन में जो कहा गया है, उन्होंने मेरा प्राण लेने के लिए गड्ढा खोदा, अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए वे मेरे जीवन को हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर रहे हैं। ये बातें क्रमबद्ध तरीके से बच्चों को सिखाइए। अखबार पढ़ते हैं, आप सब अखबार पढ़ते हैं, टेलीविजन देखते हैं, खबर देखते हैं, हर दिन इस तरह की पचासों बातें हम देखते हैं जहां एक निर्दोष व्यक्ति का शिकार कर लिया गया, उसको अपराध में लगा दिया गया, ड्रग एडिक्शन में लगा दिया गया, उसकी अस्मत लूट ली गई और उसके बाद उसको तमाम तरह के गलत कामों में लगा दिया गया। इन चीजों को पढ़कर एक कान से दूसरे कान में निकाल मत दीजिए, अपने बच्चों के साथ शेयर कीजिए, उनको बताए कि बेटा इस लड़के को देखो, इस लड़की को देखो, तुम्हारे ही समान जीवन से स्नेह करता था, लेकिन उसके माँ-बाप ने उसको सपोर्ट नहीं किया। इस कारण जब वो फंस गया या फंस गई तब वो अपने माँ-बाप से मदद नहीं मांग पाया, बल्कि फंसने के पहले ही माँ-बाप को शेयर नहीं कर पाया, या शेयर किया तो माँ-बाप ने उसको सीरियसली नहीं लिया, या सीरियसली लिया तो उसको डांट पड़ी, उसका बचाव नहीं किया, इसलिए देखो वो हमेशा हमेशा के लिए फंस गया। इस तरह से उदाहरण देकर अपने बच्चों को समझाइए कि दुनिया चारों तरफ जाल बिछाए हुए है, अकारण हमारा प्राण लेने के लिए तैयार है, उसमें मत फंसना। आज इस तरह से इन बातों को आपके सामने रखने के लिए परमेश्वर ने जो अवसर दिया उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूं। प्रभु मदद करे कि हम सबका परिवार संपुष्ट हो। यदि आप में से कोई व्यक्ति ऐसा है जो अपने बच्चों को समय रहते ये शिक्षाएं नहीं दे पाया, तो ऐसा मत सोचिए कि समय बीत गया है। समय कभी बीतता नहीं है। प्रभु आपकी मदद करे कि आपके बच्चों के साथ जो करना है वो आप कर सकें। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को SUBSCRIBE कर लें। SUBSCRIBE करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक SUBSCRIBE बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।